नमस्कार किताम सातियों मेरा नाम है मोईच सिंग और आप देख रहे हैं ट्रेक्टर जंग सिंग दोस्तों आज की इस वीडियो में मैं आपके लिए लेकर आए हूं सवराज कंपनी का टारगेट 630 ट्रेक्टर 29 पार का ट्रेक्टर है और इसमें बागवानी के लिए बहुत ज़्यादा अडवांस लेवल के फीचर दिये गए हैं जो कि आपकी प्रोड़क्टिवीटी को बढ़ाएगा साथी में जो में माइलन है ट्रेक्टर का वो भी काफी अच्छा आपको इस देखने को मिलेगा उसक आपको मिल जाए एक साथी में जोatar को एन्ड तक आप ज़रूर देखेगा ट्रेक्टर के फुली एरोडाणिमेक शेप के सांथ में इसका बॉन हट आपको मिल जाएगा साथी में जो design दिया गया है वो robotic style के साथ में इसका main front bonnet आपको देखने को मल जाता है सबसे पहले headlight आप चेक करेंगे तो काफी बड़े chambers के साथ में इसकी headlight मिल जाती है जो कि halogen bulb के साथ में आती है उसमें किसी परियर का change नहीं साथी में इसको और भी cool बनाने के लिए लगसे यहाँ पर जो आप चेक करेंगे प्लास्टिकल अलक्स element इस्तमाल किया है नीचे की तरफ जो grill दी गई है वो आप चेक कर सकते हैं काफी बड़े side में आपको देखने को मिल जाती है जो air circulation है वो काफी बहतरी तरीके से यहाँ पर आपको देखने को मिल जाएगा उसके नीचे आप चेक कर सकते हैं यहाँ पर इसे ट्रेक्टर के लिए जो main front चूला है वो कुछ इस परकार से आपको देखने को मिल जाता है सवराज की branding आपको simple front के साथ में देखने को मिल जाती है पीछे की तरह आप चेक करेंगे तो यहाँ पर 630 की branding देखने को मिल जाएगी जो बोडल का नाम यहाँ पर दिदर्शाय गया है इसके अलावा इसे ट्रेक्टर के अदर जो bonnet है वो आप चेक कर सकते है सिंगल पीस यूनिट के साथ में इसका bonnet आपको मिल जाता है जो कि असानी से service वगरा करने के लिए आप उपर की तरफ इसको खोल सकते है बहुत ही ज़्यादा वाइडर लुक के साथ में कोलता है उसमें किसी पर करके समश्य आपको नहीं आने वाली है उसे अलावा नीचे की तरफ चेक कर सकते है यहाँ पर बैटरी कसान इसमें अंदर की तरफ यहाँ पर रखा गया है उसके अलावा डूल प्रोटक्शन देने के लिए आपको काफी अच्छा यहाँ पर फीचर दिया गया है उसके अलावा को वोटर कॉल्ड सिस्टम देखने को मल जाता है हाला कि आप कूलेंट का भी इस्तमाल कर सकते है उसके लिए रिजरवायर के साथ में रिकवरी बोटल यहाँ पर प्रोवाइड जिए करवाई गई है उसके अलावा किसान साथी आगे की तरफ की जो इंजन के सेमली है वो आप चेक कर सकते हैं कुछ प्रकास यहाँ पर दी गई है इसमें जो इंजन इस्तमाल किया गया है वो आप चेक कर सकते हैं यानमर कंपनी का लिक्विड कूल डिरेक्ट इंजेक्शन सिस्टम इसमें आपको देखने का मेल जाता है जो की 39 HP की पावर के साथ में आता है जो में इंजन कॉनसीग्रेशन है थ्री सिलंडर की पावर के साथ में 1331 सिसी का इंजन दिया गया है जो की प्रड्यूस करता है 87 Nm का टोर्क जो काफी अच्छा टोर यह ट्रेक्टर जो है इस HP श्रीनी के साथ से प्रड्यूस यहाँ पे करता है ढूसरी तरफ अगर आप चेक करेंगे तो जो एर क्लीनर है वो ड्राइ टाइप का डूल ऐलिमेंट के साथ में आने वाला एर कलीनर ही यहाँ पे दीया गया है जो की क्लोगिंग सेंसर के साथ में ही जो है आता है साती में नीचे की तरह आप चेक करेंगे तो इसमें माइको बोश कमपनी का इन लाइन आफाइबी पंप इस्तमाल किया गया जो कि लो में इंटरनेस रहता है उसमें किसी भी बड़ार के समश्या नहीं आती है लंबे समय तक ये pump without किसी समश्या के असानी से जो चलता रहता है उसके अलावा किसान सातियों ये जो ट्रेक्टर है 4WD capability के साथ में आपे आता है इसमें जो front axle यहाँ पे 4WD का दिया गया हूँ आप चेक कर सकते हैं bevel gear की गिरारी के साथ में दिया गया है fully metal sealed axle है पानी जाने की सबश्या इसमें नहीं आने वाली है असानी से धान की बडलिंग वेगरा में इसको असानी से आप चला सकते हैं महोती ज़्यादा की फाइती है आपके लिए ट्रेक्टर रहने वाला है उसके अलावा किसान साथ इसका जो में ट्रेक वीड़ था अगर आपको गटाना है बढ़ाना है अलग-लग सेग्मेंट के साथ से अपने ट्रेक वीड़ को आप लेना चारहे है अलग-लग ऑप्शन के साथ में ले सकते हैं ओर उसे ट्रेक्टर के चड़ाई ती गई है उसके साथ से अपनी अच्छी चट़ाई को देखने को मिल जाती है यहापनी फसलों के साथ मीड़ चेक कर सकते है himma प inappropriate करवाइड करवाय गई है पार्किंग लाइट है वहас है ऑपर देखने को मिल जाती है और साइड में इंडिकेटर लाइट है वह स्थाम पर इस्तमाल जो है नहीं किया गया है इस द्रेक्चर के अंदर यहां पर डिजल टैंक दिया गया है सब पाफ सरी की अपैस्टी के साथ में आपको देखने को मिल जो हाइड्रोलिक की ओईल की सप्लाई है उसके लिए भी सेपरेट वंप आपको देखने को मिल जाता है और इसे ट्रेक्टर के अंदर यहां पर आपको डूवल एक्टिंग पाउसरिंग प्रवाइड करवाया गया है जो कि ट्रेक्टर की मखन कटाई के लिए यहां पर के साथ में जो है अनार की ट्रेक्टर को प्योग रहें तो साइलेंशर यहां पर नीचे की तरफ ही रखा गया जो उपर की तरफ लगने की जो समश्यस में नहीं आने वाली है और जिन्गन का साउंड है वह भी काफी बहतरी आपको देखने को मिल जाएगा उसके बात बात इसे ट्रेक्टर के मेन प्लेटफॉर्म की यानि जो सिटिंग एरिया है वो आप चेक कर सकते हैं सबसे पहरे जो प्लेटफॉर्म हो आप चेक कर सकते हैं रबर मैटिंग के साथ में दिया गया है और बीच में यहां पर आप चेक कर सकते हैं से बंप देखने को बल जाता है हलाकि fully flat आपको नहीं दिया गया है हलका से बंप इसमें आपको देखने को मेलेगा बट इसमें जो में रबर मैटिंग उसको इस्तवाल किया गया है असानी से आप इसको जो क्लीन कर सकते हैं साथ ही वे दोलों ही तरह जो पैडल्स दिये गए ह अपर नहीं दिये गए है उसके अलावा सीटिंग एडिया आप चेक कर सकते हैं जो सीट दी गई है फुली अरगनोमिक शेप के साथ में डिजाइन करी गई है इतने भी ट्रेक्टर के हाथ में जो अप्रेट करने वाले लीवर है चाहे हो गीर का लीवर हो आईडॉलिक के ल जाती है यानि नो फॉरवर्ड और तीन रिवर्स की स्पीड के साथ में यहाँ पर ट्रेक्टर आता है फुली सिंग्रोमेश ट्रांश्मिशन है किसी भी परकार की समझ्या आपको नहीं आने वाली असानी से अपरेट कर सकते हैं भागते वे ट्रेक्टर में या पर नूर्म पर ट्रेक्टर को चला सकते हैं उसका लग से लीवर यहाँ पर दिया गया है उसकी साइड में अगर आप देखने को बात करेंगे तो यहाँ पर जो प्रकार से आपको देखने को मिल जाता है काफी यूञेक स्टायल के साथ में डीजाइद कीए गये हैं उपर की तरफ यहाँ पे आप के 20 पिपाई टेखने को भाने को मिल जाते है साथ ही में इससे ट्रैक्टर के नदर जो भिए गयर वह वह आप चेक कर सकते हैं कुछ प्रीकारस से आपको देखनी को मिल जाता है उसके अलावक पेखने क इस प्रेक्षान साथी उसम्गी उनींट फीचर जो है इंडस्ट्री लीडिंग फीचर यहाँ पे saurاج कमपनी ने प्रवाइड करुआया वो spray saver switch को आप चेक कर सकते हैं । अगर आपकों एक बटन की सहायता से spray बंद करना है तो असानी से आप कर सकते हैं औहीं कंद कर सकते हैं जो चलाना है कि आप छड़काव फसलों में गर रहे हैं तो इसकी मदस से जो है आप उसको आसानी से बंद भी कर सकते हैं और चला भी सकते हैं जो की काफी एक बहतरी फीचर यहां पर प्रवाइड जो करवाया गया है उसके बात बात आती है इसे ट्रैक्टर के में डेश बोड की और स्टे आप ट्रैक्टर के घंटे चेक कर सकते हैं कितने घंटे आपका ट्रैक्टर चल चुका है साइड में आप चेक करेंगे तो फोर विल ड्राइव अंगेज है नहीं है उसका सिम्बल देखने को मिलेगा बीचे की तरफ पीटियो चल रहा है नहीं चल रहा है उसका भी सिम्बल यहां पर असानी सी आप जनकरी प्राव कर सकते हैं उसके अलावा ट्रेक्टर के इंजिन साथ अगर बात करी जाए तो वह आप सुम सकते हैं यानमार कंपनी का इंजिन है तो पिसी भी परकार की एक्साथ जो नोइस इसमें नहीं देखने को मिलेगी काफी मखं साउड के साथ में ट्रेक्टर आपको देखने को मिल जाता है उसके बात की साथ साथ यह बात आती है इस ट्रेक्टर के रीर एक्सल और हाइड्रोली की तो सबसे पहले रीर लूग आप चेक कर सकते हैं जो मेन टेर लेंप दी गई है वो अलोजन बलब के साथ में आपको देखने को मिल जाती है और एकसे जो लाइट है पीछे की तरह वो LED के साथ में देखने को मिल जाएगी उसके अलावा किSASAN साथ इसे ट्रेक्टर के रीर एकसल कि अगर बात करेज़ा है तो आप चेक कर सकते हैं स्टेट ताइब का रीर एकसल आपको मिल जाता है जो कि क्राउन पिरिनन गीरारी के साथ में आपको मिल जाएगी और gearbox से टूटने का जो खत्रा है उसमें नहीं रहने वाला है साथी में जो hydraulic दी गई है max lift hydraulics में आपको देखने को मिल जाती है जो की 980 kg की समता के साथ में आती है fully automatic depth and draft control के साथ में देखने को मिल जाती है जो एक समान गहराई है कि अंदर implement के साथ में वो काफी बहतरी नहीं से ट्रेक्टर के आपको देखने को मिल जाएगी उसके अलावा जो टोपलेन के sensing point है तीन यहाँ पे दिये गए है असानी से soft मिट्टी है, hard मिट्टी है अपने जूट के साफ से सेट करके implement को आप चला सकते हैं वो जो में हाइडरोलिक की लिंक है वो आप चेक कर सकते हैं काफी है वी डूटी क्वालिटी के साथ में यहाँ पे दी गई है साथी में इसमें जो stabilizer यहाँ पे दिया गया है चेक चेंज सिस्टम वाला ही आपको देखने को मिल जाता है उसके बाद इसे ट्रेक्टर के पीटियो पावर के अगर बात करी जाए तो 17.9 किलो वाट की पीटियो पावर मिल जाती है अगर आप ओप्शनल लेना चाहरे है जो narrow track width है वो लेना चाहरे है तो इसमें आपको 755 mm की optional track width यहाँ पर मिल जाती है वो आसाने से आप ले सकते हैं जो rear track width है अगर standard में आप 797 mm की लेना चाहरे है तो वह भी आप ले सकते हैं साथ ही में जो main weight दिया गया है ट्रेक्टर का 975 kg के साथ में आता है जो height दी गई है 1275 mm की देखने को मिल जाती है जो minimum turning radius है वो 2.1 meter का आपको देखने को मिल जाता है उसे बात बात आती है ट्रेक्टर के tire size की तो जो rear tire size है वो आप इसे ट्रेक्टर का चेक कर सकते है 925 mm के size में देखने को मिल जाता है जो tire size हो काफी बड़े tire size में आपको देखने को मिल जाता है उसके अलावा किसान साथ हो अगर आप हरियाना की चर्खी दादरी जीले में इसे ट्रेक्टर को खरीदने का प्लान कर रहे हैं तो यहां पर चेक कर सकते हैं जो डिलर्शिप का एडरेस से कुछ इस परिकार से अप्समपर करके इसे ट्रेक्टर को यहां पर खरीद सकते हैं उसे अलावा इसे ट्रेक्टर के जो meyn ब्राइज है अपने एरिया के साबसकी कीमत की जानकारी का है तो में ट्रेक्टर जैंशन का मीन अप्लिकेशन गूगल पर स्टोर से मत